हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ एक बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आए हैं। आज हम बनाएंगे pakistani salwar। Pakistani salwar बहुत लोगों ने बताई है कटिंग करने की, लेकिन आज हम इसको कटिंग करना और सिलना आपको बताएंगे और ये सबसे आसान तरीका है। यहाँ पे आपने सवा दो मीटर से लेकर ढाई मीटर तक कपड़ा ले लेना है, जितना भी आपके पास हो, कम से कम सवा दो मीटर कपड़ा होना चाहिए। तो इस कपड़े को अब हम खोल लेते हैं। ये मेरे पास कॉटन का फैब्रिक है, आप फैब्रिक कोई भी लीजिए। ये हमारा 42 इंच पने का कपड़ा है। तो इसको हमने इस तरह कन्नी से कन्नी जोड़ के नॉर्मल जैसे हम हमारा फोल्डिंग में होता है वैसे ही इसको रख लेना है। जो पाकिस्तानी सलवार होती है इसका घेरा बहुत ज़्यादा नहीं होता है, ये बिल्कुल सीधी सलवार होती है और इसमें बेल्ट भी नहीं लगती है। इसको हमने इस तरह फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद फिर आपको मैं इसका तरीका बताऊंगी सिलने का। अब कपड़े को फोल्ड करके हमने रख लेना है। हमारी सलवार की लंबाई 38 इंच है, लेकिन हम 39 इंच लगा लेंगे क्योंकि 1 इंच हमने ज़्यादा लगाना है और 2.5 इंच मैंने नीचे की तरफ छोड़ा है। अब आप ये समझ लीजिए कि जितनी भी आपकी सलवार की लंबाई है नॉर्मल की, उससे आप 1 इंच यहाँ पे ज़्यादा लगाएंगे और 2.5 से 3 इंच आप लगाएंगे उसके लिए जो हमारी इलास्टिक में फोल्ड होगा। तो यहाँ पे हमने इसको फोल्ड कर लिया है कपड़े को। अब यहाँ पे मैंने इसको 2.5 इंच एक्स्ट्रा फोल्ड किया था, तो उसका बताती हूँ आपको कैसे करना है। इस तरह ये इलास्टिक रखते हैं, आधा इंच ऊपर की तरफ छोड़ते हैं और इस तरह इलास्टिक के नीचे एक निशान लगा देंगे। ये हमारा 2.5 इंच ही आता है करीब करीब। तो इतना कपड़ा हमने एक्स्ट्रा लेना है सलवार की लंबाई के बाद। और यहाँ पे अब हम आसन लगाएंगे क्रॉच एरिया। यहाँ पे मीडियम लोग हैं, अगर इनकी 21 से 22 इंच हिप है तो वहाँ पे आप 13.5 इंच क्रॉच एरिया लगा लें। तो यहाँ पे मैंने 13.5 इंच क्रॉच एरिया, 13 से 14 इंच क्रॉच एरिया लगा लें। अगर आप बहुत हैवी हो साइज़ में तो आप यहाँ पे 15 इंच क्रॉच एरिया लगा सकते हैं। अगर बच्चे हैं तो यहाँ पे आपने 11 इंच के करीब क्रॉच एरिया लगाना है। बच्चे मीन्स जिनके 17 इंच 18 इंच के करीब हिप है, तो हम इस तरह लगा लेते हैं। कई 15 इंच हिप वाले भी होते हैं, उनके लिए भी आपने 11 इंच क्रॉच एरिया लगाना है। तो आप फिर दोबारा से देख लीजिए। यहाँ पे हमने 13.5 इंच ये क्रॉच एरिया लगाया है, ये 2 इंच का निशान लगा दिया है इधर की तरफ और इसको हमने इस तरह गोलाई दे दी है। ये हमारा इस तरह आसन कटेगा। इसका जो आसन है वो प्लाजो की तरह कटता है, ना कि मियानी वाला कटता है। अब ये खुली वाली साइड में लगाया है हमने, बंद वाली साइड हम इस तरह पौंचा लगाएंगे। पौंचा आप जितना भी रखना चाहें, मैं इस पर 7 इंच पौंचा रख रही हूँ। तो ये जो पाकिस्तानी सलवार होती है इसका पौंचा बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होता है। तो 7 इंच पौंचा लगाने के बाद 2 इंच एक्स्ट्रा लगा लेंगे, ये सिलाई मार्जिन होगा हमारा। और अब हम इसको, ये जो हमारा 2 इंच वाला निशान है बाहर की तरफ, इसको हम ऊपर क्रोच एरिया वाले निशान से मिला देते हैं। इस तरह रख-, रखेंगे और इसको ऊपर की तरफ मिला देते हैं। इस तरह एक लाइन बना देंगे। अब इसकी कर लेते हैं कटिंग। इसकी कटिंग इसी तरह होती है। और कई लोगों का जो तरीका है, अगर आपको नहीं समझ आ रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको बनाने का तरीका और कटिंग करने का तरीका मैं बिल्कुल क्लियर बता रही हूँ। तो यहाँ पे हम इसकी कर देते हैं कटिंग। यहाँ पे जो पाकिस्तानी सलवार है इसका घेरा बहुत ही कम होता है। इसको हमने इस तरह कट कर लिया है। अब इसकी करेंगे स्टिचिंग। अगर कोई भी आपको कंफ्यूजन है अभी भी, कटिंग में तो आप कोई भी आप मैसेज छोड़ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई करूँगी, आपको बता दूँगी कि किस चीज़ में आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो लीजिए अब कटिंग हो गई है, अब इसकी करते हैं स्टिचिंग। अब स्टिचिंग करने का तरीका भी थोड़ा अलग है। यहाँ पे हमने आसन को पहले दो बार सिलना है। दो बार कैसे? यानी कि अंडरग्राउंड सिलाई देनी है। यहाँ पे पहले बिल्कुल एक पॉइंट का गैप देते हुए सिलाई लगाएंगे। ये जो सिलाई है ये हमारी बंद हो जाएगी, अंडरग्राउंड हो जाएगी, तो इसको आपने बिल्कुल एक पॉइंट का लगाना है। तो कभी कई लोग सोच रहे होंगे कि ये तो निकल जाएगी सिलाई जब पहनने में, तो ऐसा नहीं होगा। इसको आपने एक पॉइंट पे सिलाई लगाकर नीचे तक सिल देना है। इस तरह हमने इसको सिल दिया है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको खोल लेंगे। इसको ऐसे खोल लेते हैं। ये जो सिलाई लगाई है हमने सीधी साइड लगाई है, ये जो पहले सिलाई लगाई है वो सीधी साइड लगाई है, अब ये उल्टी साइड सिलाई आएगी। अब इसको पकड़ते हुए हम नॉर्मल आधे इंच का मार्जिन देते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे, जो नॉर्मल मार्जिन होता है हमारा सिलाई का। तो इससे जो हमारा ये क्रोच एरिया है वो अंडरग्राउंड सिलाई में लग जाएगा और कोई भी किसी तरह का धागा नहीं निकलेगा। इसको हम इस तरह पकड़ते हुए सिलाई को लगा देते हैं। जैसे शेप है उसी तरह आपने सिलाई लगानी है। तो लीजिए ये सिलाई हमारी लग गई है। मैं आपको चेक करवाती हूँ एक बार। ये जो देखिए क्रॉच एरिया जो हमारा है बिल्कुल सीमलेस हो गया है। यहाँ पे कोई भी देखिए वो धागे वगैरह कुछ नहीं दिख रहे हैं आपको, किसी तरह का भी कोई अनफिनिश नहीं दिखेगा, बिल्कुल दोनों साइड से ये फिनिशिंग आ जाती है। पहले हमने सीधी साइड सिलाई लगाई, फिर उल्टी साइड से पकड़ के उसको अंडरग्राउंड कर दिया। दोनों क्रोच एरिया हमने इसी तरह सिल लिए हैं। अब इसमें लगाते हैं इलास्टिक। अब इलास्टिक कितनी लगानी है वो देख लीजिए। जितनी भी आपकी कमर है, हिप नहीं, जितनी कमर है, कमर से आपने तीन इंच कम ले लेना है, बाकी का आप उतना ही लीजिए। जैसे मेरी छत्तीस इंच कमर है, अठारह इंच कमर है हमारी, तो कमर के हिसाब से अब हमने ये छत्तीस इंच ले लेना है तीन इंच छोड़ते हुए। तो ये मेरी हमारी गोलाई में आ गई है इलास्टिक। अब हम इसको इस तरह पकड़ते हुए यहाँ पे एक सिलाई लगा देते हैं और इसको जोड़ लेते हैं। इसको हमने इस तरह एक दूसरे के ऊपर रखना है और सिलाई लगा देनी है, ये जुड़ जाएगी। फिर इसको हम गोलाई में लगाएंगे सलवार के अंदर। ये जो तरीका है सलवार बनाने का सबसे आसान है। मेरी एक पाकिस्तानी फ्रेंड है, उन्होंने मुझे सलवार भेजी थी, तो उसको देखकर मैंने ये कटिंग करी है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो कटिंग होती है थोड़ी सी अलग होती है। तो इसको हम इस तरह रखेंगे और इस तरह ऊपर की तरफ इसको टर्न कर लेंगे। ऐसे टर्न करते हुए जैसे नॉर्मल नेफा मोड़, मोड़ते हैं हम, नॉर्मल नेफा फोल्ड करते हैं, वैसे ही करना है। आधा इंच कपड़ा ऊपर की तरफ लिया और इसको ऐसे टर्न कर दिया और सिलाई जो अब लगेगी वो कपड़े के ऊपर लगेगी, इलास्टिक कपड़े के अंदर बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। जहाँ से इलास्टिक आ जाएगी कपड़े के अंदर फिर वो खिंचाव नहीं बनेगा बिल्कुल भी। अब हम इसको इस तरह सिलना शुरू कर देते हैं। अब इलास्टिक को हल्का हल्का खींचेंगे, निकालते जाएंगे और पूरी सलवार के नेफे को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो इसको मैं फोल्ड करके आपको दिखाती हूँ।
तो नेफा हमने इस तरह फोल्ड कर लिया है। अब इसको इस तरह खींच देंगे तो सारा कपड़ा इक्वल हो जाएगा। अब इसके ऊपर एक दबाव की सिलाई लगानी है। इस सिलाई लगाने का फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो इलास्टिक है वो बिल्कुल घूमती नहीं है वॉश करने के बाद। तो इस तरह हम दोनों साइड से खींचते हुए इसको स्टिच कर लेंगे और ये जैसे रेडीमेड लुक होता है इलास्टिक का, वैसा सा लुक आ जाता है। तो लीजिए ये हमारी इलास्टिक लग गई है। अब बारी आती है पोंचा बनाने की। आप देख सकते हैं इस तरह ये बढ़िया बन गई है ऊपर से। अब हम इसका पोंचा बना देंगे। पोंचा बनाने के बाद इसको सिलाई लगाएंगे और ये सलवार हमारी रेडी है। तो यहाँ पे पोंचा आप बिल्कुल प्लेन भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पे ये स्कैल्प वाला पोंचा बनाने जा रही हूँ। पोंचा आप अपनी पसंद का बनाइए, इसमें कोई बंदिश नहीं है। चाहे आप स्कैल्प वाला बनाइए, चाहे सीधा बनाइए, चाहे कोई इस पे ऊपर लेस लगाइए, वो आपकी चॉइस रहेगी। अगर स्कैल्प वाला बनाने जा रहे हो तो इस पर आपने सबसे पहले नीचे इसको जोड़ देना है, पहले कच्चा जोड़ देना है और अब एक सिलाई कच्ची इसके ऊपर भी लगाएंगे, जिससे ये जब हम स्कैल्प को सिलेंगे तो इसके जो घुमाव आएगा वो बिल्कुल ईजीली आ जाएगा। इसके ऊपर ये रफ सिलाई लगाई है हमने, इसको बाद में निकाल देते हैं। तो इस तरह घुमाते हुए हम स्कैल्प को सिल देते हैं और बाद में कटिंग करके इसको निकाल देंगे और इसको फोल्ड करके सीधा कर लेंगे। ये बहुत ही आसान है इसको बनाना। अब इसको सीधा करते हुए एक बार प्रेस कर लीजिए। प्रेस करने के बाद देखिए ये बिल्कुल फिनिश हो गया है। अब एक सिलाई लगाते हैं इसके एंड के ऊपर और दो से तीन सिलाइयाँ मैं इसके ऊपर और लगा दूंगी और पोंचा हमारा ये बनकर रेडी हो जाएगा। तो लीजिए ये हमारा पोंचा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे। यहाँ पे सात इंच मैंने इस तरह पोंचा रखना है। स्कैल्प को इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं और इसके बिल्कुल ऊपर तक जाते जाते हम सिलाई को बिल्कुल नैरो कर देंगे। इसी तरह हमने दोनों साइड सिलाई लगा लेनी है और एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग कर देना है। तो ऐसे ही हम दूसरी साइड भी सिलाई लगा देते हैं और यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी हमने ऐसे कर देनी है कटिंग। दोनों साइड से कटिंग करने के बाद ये सलवार हमारी रेडी है। आप इसको सीधा कीजिए, फिर आपको हम दिखाते हैं। तो लीजिए सलवार हमारी बनकर रेडी हो गई है। बहुत ही बढ़िया ये सलवार बनी है, पहनने में इसका बहुत ही परफेक्ट सा लुक आया है और ये बिल्कुल पाकिस्तानी सलवार बनाने का परफेक्ट कटिंग और स्टिचिंग वीडियो है। आप इसे फॉलो कीजिएगा तो आपकी जो सलवार बनेगी बिल्कुल ऐसी ही बनकर तैयार होगी। आप देखिए पौंचे में भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है और पहनने के बाद इसका लुक्स बहुत ही अच्छा आता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कॉमेंट कीजिए। Thank you for watching this video. आगे मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।